क़ैदी और कोकिला इस कविता में कवि जेल में अकेले थे, निराश थे, दुखी थे। आधी रात के समय जब कोयल बोलने लगती है तो उनकी जेल की दीवार पर आकर के जब वह बोलती है तो उनके मन में कई तरह के भाव आते हैं, उनके मन में कई तरह के विचार आते हैं और उन विचारों को शानदार तरीके से इस कविता में कवि श्री माखनलाल चतुर्वेदी जी ने पिरोया है। इस कविता में अंग्रेज सरकार के द्वारा कैदियों को जो यातनाएं दी जाती थी, कष्ट दिए जाते थे, उनके बारे में बताया है। स्वतंत्रता आंदोलन में जो लोग भाग लेते थे, सरकार उन्हें पकड़ करके जेल में डाल देती थी और फिर उन पर तरह-तरह के अन्याय किए जाते, अत्याचार किए जाते थे। उनसे कोहलू चलवाया जाता था। कोहलू क्या होता है? कोहलू तेल निकालने वाला एक यंत्र होता है, उसमें बैल के स्थान पर लोगों को लगा करके उनसे तेल निकलवाया जाता था। उनसे पत्थर तुड़वाए जाते और मोट डालकर कुएं से पानी निकलवाया जाता था। उन्हें पेट भर के खाना भी नहीं दिया जाता था और अंधेरी कोठरी में बंद कर दिया जाता। छोटा सा एक कमरा होता है जिसे कोठरी कहा जाता है और बिल्कुल अंधेरा होता है वहाँ पर, यानी कि अत्याचार जो थे वो अपनी चरम सीमा पर किए जाते थे अंग्रेज सरकार के द्वारा। स्वतंत्रता सेनानियों ने अंग्रेजों के अन्याय को, अत्याचार आदि को खूब सहन किया, लेकिन फिर भी उनके मन में जो देशभक्ति की भावना थी उसे उन्होंने कम नहीं होने दिया। भारत की आज़ादी के लिए उन्होंने लगातार संघर्ष किया और इसका नतीजा यह हुआ कि सन उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हो गया। इस कविता में कवि कोयल को अपनी सखी मानता है, अपना मित्र मानता है और उसे अपने मन की पीड़ा व्यक्त करके बता रहा है कि किस प्रकार से देशभक्ति के गीत गाने का समय है। और कोयल को कहता है कि तुम देशभक्ति के गीत गाया करो, जिससे देश के लोग जो हैं, जो सो गए हैं, जो सोए हुए हैं, उन्हें जागृत करो, उन्हें जगाओ, ताकि हमारे देश की आज़ादी के लिए वो लड़ाई लड़ सकें। और कोयल को फिर से कहता है कि तुम अंग्रेज़ों के खिलाफ उन लोगों को स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रेरित करो। स्वतंत्रता आंदोलन जो हमारे देश को स्वतंत्र करने के लिए चलाया जा रहा है।
इस कविता में खड़ी बोली का प्रयोग किया है, तत्सम, तद्भव और उर्दू शब्दों का प्रयोग किया है। चित्रात्मक शैली है, यानी कि जब हम कविता को पढ़ते हैं तो हमारे सामने हूबहू जैसे कि पिक्चर चल रही है, इस प्रकार से चित्रात्मक जो शैली होती है। साथ ही संबोधन शैली का प्रयोग भी यहाँ पर किया गया है। जैसे वो पूछता है कि क्या गाती हो, यानी कि कोयल को संबोधित किया जा रहा है कि तुम आधी रात को क्या गाती हो, यह आज़ादी का तराना है, जो तुम गाती हो आज़ादी का तराना है या पराधीन का दुख व्यक्त कर रही हो, यानी कि दूसरों के अधीन होने के गम में तुम भी दुखी हो। हे कोयल कुछ तो बताओ, क्या गाती हो, क्यों रह जाती हो, कोकिल बोलो तो, क्या लाती हो संदेश किसका, कोकिल बोलो तो। कोयल से कहता है कि तुम कुछ तो बोल करके बताओ। ऊंची काली दीवारों के घेरे में, डाकू चोरों बटमारों के डेरे में। इसमें अपनी व्यथा वो बता रहा है, अपना दुख बता रहा है कि किस तरह से हम डाकू चोर और इन लुटेरों के साथ यहाँ पर रह रहे हैं और अंग्रेज सरकार हमें भरपेट खाना भी नहीं देती है।